आज हम करेंगे celestron power seeker 60 AZ telescope को फिट कैसे करें, ये हम सीखेंगे आज। चलिए शुरू करते हैं। सो बेसिकली जो चीज़ें आपको मिलेंगी वो होगा ये एक स्टैंड, आपका ये मेन telescope, ये सामने एक ढक्कन जिसके अंदर आपका लेंस होगा, ओके। एंड आपको मिलेगा एक ये फाइंडर स्कोप, आपको साथ में दो लेंस मिलेंगे, एक बार्लो लेंस डायगोनल, दो स्क्रू और ये दो फाइंडर स्कोप के स्क्रू। सबसे इंस्टॉल करने का प्रोसेस बिल्कुल सिंपल है, आपको इस स्टैंड को पहले पूरा सीधा फिट करना होगा। चलिए इसको करते हैं। स्टैंड के फिट होने के बाद आपको यहाँ पे एक ट्रे लगाना होगा। मैं दिखाना भूल गया, एक साथ एक ट्रे भी मिला है जिससे आप लेंस वगैरह फिट कर सकते हो। चलिए ट्रे लगाते हैं। तो ये रहा वो ट्रे, देखिए यहाँ पे एक स्क्रू है यहाँ पे और यहाँ पे इसका होल्डर है। तो यहाँ पे सिंपली हमको ये ट्रे को यहाँ रखना है। बाद हमें इस ट्रे को यहाँ फिट करनी चाहिए। फिट करते हैं ट्रे को, स्क्रू यहाँ फिट करना है, फिर ट्रे को बस रोटेट करना है, ये अपने आप हो जाएगा, कुछ ज़्यादा टाइट नहीं करना है, रोटेट करते रहना करते रहना, बस हो गया। इस ट्रे से दो फायदे होंगे, पहला तो आपका telescope ये हिलेगा नहीं, दूसरा लेंस वगैरह रख सकते हो। चलिए आगे काम करते हैं। अब हमारा मेन इक्विपमेंट जो telescope का जितना बड़ा ट्यूब है वो इंस्टॉल करना है। इसे इंस्टॉल करने का सिंपल प्रोसेस है, आपको क्या करना है, ये देखिए तो होल्डर यहाँ पे दिख रहा है आपको, इसको यहाँ रखना होगा इस तरह से। ये जो आपके व्हील्स हैं जो लेंस बाहर निकल काम करेंगे वो नीचे तरफ होने चाहिए, राइट। तो ये यहाँ फिट करेंगे, इस तरह रखेंगे। और, और ये जो होल है, ये वाला जो है, आपको उसको इसमें इस वाले होल में फिट करना है। तो फिट करने का तरीका ये है कि आप हल्का telescope को ऐसे उठाएंगे, यहाँ ऐसे इसको फंसाएंगे पहले, फंसाने के बाद इसको अंदर कर दीजिए, कर दिया अंदर, फिर इसको आराम से रखिए, ओके। ये है इसका प्रोसेस को रखने का। आप क्या करना है, इसको हल्का से लीजिए और हल्का यहाँ पर टाइट कर सकते, थोड़ा टाइट कर दीजिए। टाइट करने के बाद अब आपको यहाँ पर दो स्क्रूज लगाने हैं। ये दोनों स्क्रूज एक साथ मिले हैं, वो हमें फिट करना है। सिंपल यहाँ पर होल्डर है, आपको रोटेट करना है, रोटेट करते करते स्क्रू लग जाएगा। देखिए जैसे मैं लगा रहा हूँ, ज़्यादा टाइट नहीं करना है, बस आगे फिक्स करना है, बस हल्का जैसे रुक जाए बस छोड़ देना है, टाइट नहीं करना ज़्यादा, telescope है क्योंकि आपको इसको उछाल कूदाल नहीं करना, नॉर्मल बस यूज़ करना है। इसको भी घुमाते रहेंगे हम लोग, और जैसे ये भी ये टाइट बस रुक जाए एक बार, बस ख़त्म, उतना ही करना है। तो telescope का जो इंस्टॉलेशन है वो बेसिकली कंप्लीट हो गया है। अभी हम लोग क्या करेंगे, लेंस इंस्टॉलेशन सीखेंगे ताकि telescope से हम व्यू देख सकें। लेंस को इंस्टॉल करने से पहले हम लोग ये फाइंडर्स का इस्तेमाल करेंगे। फाइंडर्स को बेसिकली क्या करता है, इसमें एक लाइट है जिससे आप अपना जो भी ऑब्जेक्ट है उसको पॉइंट कर सकते हो, जस्ट लाइक गन में जैसे होता है, राइट। चलिए हम लोग अभी फाइंडर्स को इंस्टॉल करते हैं। इसको इंस्टॉल करने का सिंपल फंडा ये है कि आपको ये लेना है, ये वाला हिस्सा जो है ये सामने होना चाहिए, ये तो स्क्रू यहाँ पर से रखना है। फाइंडर स्कोप को telescope इंस्टॉल से पहले फिट नहीं करना है, कुछ नहीं करना, पहले ट्यूब इंस्टॉल करना है, बाकी सारा काम ट्यूब इंस्टॉल करने के बाद, ओके। आपको यहाँ फिट करना है इसको। फिट करने के बाद सिंपली आपको कुछ नहीं करना है, ये दो स्क्रूज जो हैं, ये एक स्क्रू यहाँ आपको लगाना है, लग गया। और ये सेकंड स्क्रू है वो आपको यहाँ लगाना है, सिंपल है। ये वाला जो है आपको पूरा टाइट करना है, ये वाले को टाइट करना है, नहीं तो फिर यह बराबर से काम नहीं होगा। इसमें लेंस वगैरह कैसे फिट करें, तो पहले मैं लेंस ले आता हूँ। तो मैं सारा लेंस ला चुका हूँ, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले क्या करना है, ये जो आपके स्क्रूज़ दिख रहे हैं, एक यहाँ है छोटा सा और एक यहाँ है, इन स्क्रूज़ को आपको ओपन करना है। आराम से ओपन करेंगे हम लोग, टाइट नहीं होता। और ये वाले स्क्रू को भी मैं ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद ये कवर आपका खुलेगा, ठीक है। हाँ, ये कवर खुलने के बाद कवर को आप यहाँ रख दीजिए, किसी भी आप होल में फंसा दीजिए, जैसे मैंने होल में फंसा देता हूँ। और आपको चाहिए ये वाला, इसको डायगोनल कहते हैं। इसको ओपन करना है, तो इसको ओपन कर लेते हैं। ओपन का प्रोसेस सिंपल, ये ढक्कन खोल दीजिए और ये वाला जो है जैसे स्क्रू खोला था उसी तरह से खोलना है। तो मैंने दोनों खोल दिया। अब क्या करना है आपको, ये सीधा टेढ़ा जैसा आपको सहूलियत हो वैसे आपको यहाँ फिट करना है। फिट करने के बाद आपको ये वाले स्क्रूज को टाइट करना है। ध्यान रखिए आपको नट बोल्ट नहीं कस रहे हो कि आपको बहुत टाइट करना है, इतना कि होल्ड हो जाए। अब देखो यहाँ पे क्या करना है, आपके पास दो लेंस है, twenty M M, four M M, किसी का भी यूज़ कीजिए, मैं ट्वेंटी एम एम यूज़ करता हूँ। तो लेंस को डब्बे से बाहर निकालते हैं, लेंस को डब्बे से बाहर निकाला और सिंपली आपको यहाँ पे इसको रखना है, एकदम ईजी इसलिए रख दीजिए और ये हल्का टाइट कर दीजिए जितना लेंस। इंस्टॉलेशन कंप्लीटेड। तो भाई अब इसका क्या रोल है इस वाले का समझाता हूँ। ये जो है इमेज को मैग्नीफाई करने के लिए, अगर आपको ये हो गया तो आपको इसको ओपन करना है, खोलिए इसे। और अब जैसे सिखाया था इसी को स्क्रू को खोलना है हमें। इसका ये कैप हम निकाल देंगे और जो लेंस है इसके बदले यहाँ फिट करेंगे लेंस को। ओके, लेंस फिट करना है हमें। लेंस नहीं, नहीं फिट हो तो स्क्रू और ढीला कीजिए, फिट होगा ये। देखिए अब भी फिट नहीं हो रहा, थोड़ा मैं स्क्रू को ढीला कर देता हूँ। और स्क्रू खुली भी है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, स्क्रू वापस लग सकता है। ये होने के बाद इसे हमें टाइट करना है स्क्रू को। स्क्रू हो गया है टाइट और सिंपली इसका जो कैप हम हटा देंगे। और अब जहाँ लेंस लगा हुआ था वहाँ हमें इसे फिट करना है, ये पूरे हिस्से को। चलिए फिट करते हैं। ये हमें सिंपल यहाँ रख देना है और ये टाइट, तो अब हो गया। लेकिन ये क्या इमेज को स्पेशल मैग्नीफाई करता है, लेकिन ये इतना आसान नहीं है क्योंकि आपको telescope स्टेबल रखना है। स्टेबल कैसे रखेंगे देखिए, अब इंस्टॉलेशन कंप्लीट हो गया, माने आपने किसी ने पॉइंट कर लिया। पॉइंट करने के लिए आप इसको हल्का ढीला कीजिए और आप इसका यूज़ कर सकते हैं। telescope रोटेट ऊपर नीचे होगा, जैसे कि आप देख सकते हैं ये हो रहा है। मैं आपको दिखाता हूँ करके। ये देखिए मैं कर रहा हूँ, मैं इसको रोटेट कर रहा हूँ, telescope अपना जगह बदल रहा है। ओके, हालांकि आप यूज़ करने आपको समझ आ जाएगा। तो ऐसा करने के बाद जहाँ पे telescope का पॉइंट हो गया, जैसे घुमा उमा लिया आपने, तो इसको टाइट कर दीजिए दोनों को, अच्छा टाइट है, मतलब ज़्यादा भी नहीं कि टूट जाए। और आपको दिख रहा होगा यहाँ पे एक स्क्रू है, इससे रोटेशन लॉक होगा, इसके भी टाइट कर सकते हैं। उसके बाद ये पॉइंट हो जाएगा। अब पॉइंट करें कैसे, तो फाइंडर स्कोप में लाइट है, ऑन करके ऑब्जेक्ट पॉइंट करके telescope लॉक कर दीजिए, फिर आप इसे देख सकते हैं। और देखने के पहले याद रखिए कि ढक्कन आपको हटाना बहुत ज़रूरी है।
अब जो telescope है वो बेसिकली रेडी टू यूज़ हो गया है। अब इसे स्टैंड्स के बारे में हमें जानना चलिए जानते हैं। ये जो स्टैंड्स हैं इसे आप ओपन भी कर सकते हो, बस आपको स्क्रूज ढीला करना है और स्टैंड फिर खुल जाएगा तीनों पैर में। तो ये बेसिक चीज़ है। मैं एक चीज़ बताना भूल गया, ये जो आपका व्हील्स है ये क्या है कि लेंस को आगे पीछे करने के लिए। बेसिकली क्या होगा, जब आप ऑब्जेक्ट पॉइंट करोगे ना तो इसको आगे पीछे करने से ऑब्जेक्ट का क्लियरिटी बढ़ेगा, तो आपको ये एडजस्ट करना पड़ेगा खुद से।